दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं टॉप टू डार्क थीम्स जिनको अप्लाई करके आप अपने फ़ोन को काफ़ी अमेजिंग लुक दे सकते हो। अब देखो फर्स्ट वाली थीम आपको यहाँ पे फ्री फायर के ऊपर देखने को मिलेगी। कंप्लीट यहाँ पे सिस्टम यूआई एंड जो आपको अदर फीचर्स देखने को मिलता है वो सभी यहाँ पे चेंज देखने को मिलेंगे। एंड सेकंड वाली थीम एक एनिमी थीम है जो कि बेस्ड है ब्लैक क्लोवर के ऊपर। आप देखो अगर आप कंप्लीट ब्लैक क्लोवर का सेटअप अपने फ़ोन में अप्लाई करना चाहते हो तो इसके ऊपर मैंने कंप्लीट वीडियो बना रखी है, आपको आई बटन में वीडियो का लिंक मिल जाएगा तो आप वॉच कर सकते हो। तो चलो वीडियो को स्टार्ट करते हैं एंड बात करते हैं इन दोनों थीम्स को आप कैसे डाउनलोड कर सकते हो। अब देखो सबसे पहले बात करेंगे हम फर्स्ट नंबर की थीम के बारे में। तो ये वाली थीम बेसिकली आपको फ्री फायर के ऊपर देखने को मिलती है। यहाँ पे मैंने वॉलपेपर ऐड कर रखा है, आगे बताऊंगा वॉलपेपर को आप कैसे डाउनलोड करोगे। एंड यहाँ पे आप देख सकते हो आपको एक डिफरेंट टाइप की विजिट देखने को मिलती है जो कि देखने में यार काफ़ी अच्छी लग रही है। एंड यहाँ पे आप आइकन्स देख सकते हो, कंप्लीट येलो कलर की फॉर्म में आपको देखने को मिलता है। एंड जो आपको शेप देखने को मिलती है वो भी यहाँ पे चेंज हो जाती है। अब देखो बात करते हैं सिस्टम यूआई के बारे में, यानी कंट्रोल यूआई के बारे में। तो आप ऑन करोगे आपके सामने कुछ ऐसी देखने को मिलेगी। यहाँ पे आप देख सकते हो टॉप में एक वॉलपेपर देखने को मिल जाता है, साथ ही टोगल्स आप देख सकते हो कंप्लीट आपको चेंज देखने को मिलेंगे। एंड यहाँ पे भी आपको एक न्यू वॉलपेपर देखने को मिलता है। अब देखो जैसे आप डाउन करोगे आपके सामने ऐसा देखने को मिलेगा, बट जैसे आप करते हो यहाँ पे फ्री फायर का आपको जो टेक्स्ट देखने को मिलता है कुछ ऐसा आपके सामने देखने को मिलेगा। एंड कंप्लीट आपको जो टोगल्स देखने को मिलता है यहाँ पे आपको चेंज देखने को मिलेंगे। नोटिफिकेशन सेंटर की बात करें तो कुछ ऐसा देखने को मिलेगा। टॉप में जो स्टेटस बार देखने को मिलता है वो भी यहाँ पे चेंज हो जाएगा। अब देखो बात करते हैं यहाँ पे सिस्टम यूआई के बारे में। तो आप ऑन करोगे आपके सामने कुछ ऐसे देखने को मिलेगी। यहाँ पे न्यू वॉलपेपर्स आपको देखने को मिलते हैं एंड जो कलर कॉम्बिनेशन है बहुत ज़्यादा सुपर है। आइकन्स एंड जो फॉन्ट आपको देखने को मिलती है वो सभी आपको चेंज देखने को मिलेगा। अब देखो अगर आप जेस्टर यूज़ करते हो तो आपके सामने बैक बटन कुछ ऐसा देखने को मिलेगा। यहाँ पे फ्री फायर का आपको टेक्स्ट देखने को मिल जाता है जो कि देखने में काफ़ी अमेजिंग है। अब देखो यहाँ पे कुछ इस टाइप का वॉल्यूम बार देखने को मिलेगा। साथ ही आपके स्मार्टफोन में अगर एम आई you I dialer है तो यहाँ पे चेंज हो जाएगा। गूगल डायलर कोई सपोर्ट नहीं करेगा but M I U I dialer totally change हो जाता है। देखने में काफ़ी अमेजिंग है। एंड लास्ट फीचर की बात करें तो लॉक स्क्रीन आपको कुछ ऐसा देखने को मिलेगा। एक नॉर्मल सा वॉलपेपर आपको देखने को मिलता है, यहाँ पे ज़्यादा चेंज देखने को नहीं मिलेगा। अब इस थीम को डाउनलोड करने के लिए आपको पहले तो डार्क मोड को ऑन करना है। ऑन करने के बाद अब आपको थीम स्टोर एप्लीकेशन ओपन करना है। ओपन करने के बाद आपको ये वाली थीम डाउनलोड करना पड़ेगा। यहाँ पे आप नेम देख सकते हो एंड यहाँ पे आप क्रिएटर का नेम देख सकते हो। थर्टी सेवन एम बी की थीम देखने को मिलती है तो डाउनलोड करके अप्लाई कर देना। अब देखो बात करते हैं सेकंड नंबर की थीम के बारे में। तो ये वाली थीम बेसिकली आपको ब्लैक क्लोवर एनिमी के ऊपर देखने को मिलेगी। आपको होम स्क्रीन में ज़्यादा चेंज देखने को नहीं मिलेगा, बट जो विजिट है आपको कंप्लीट चेंज देखने को मिलेगी। पहले वाली विजिट में आपको ऑरेंज कलर देखने को मिलता है एंड यहाँ पे आपको रेड कलर देखने को मिलता है। बट जो आइकन यूआई है बहुत ज़्यादा सुपर है एंड सभी यहाँ पे सिस्टम आइकन जो थर्ड पार्टी एप्लीकेशन आपको देखने को मिलता है वो सभी एक डिफरेंट यूआई के साथ आपको देखने को मिल जाते हैं। कंट्रोल यूआई यहाँ पे बहुत ज़्यादा सुपर है, आप यहाँ पे देख सकते हो। न्यू आपको टोगल्स देखने को मिलेंगे, साथ ही यहाँ पे आप देख सकते हो ब्लैक क्लोवर का वॉलपेपर देखने को मिल जाता है। एंड सेम आपको यहाँ पे जो डाउन, अब देखो यहाँ पे आप डाउन करोगे आपके सामने ब्लैक क्लोवर का टेक्स्ट कुछ ऐसा आपके सामने देखने को मिलेगा। रेड कलर का लेआउट, साथ ही टोगल्स कंप्लीट चेंज देखने को मिलेंगे।
अब देखो नोटिफिकेशन सेंटर की बात करें तो कुछ ऐसा देखने को मिलेगा एंड टॉप में आपको जो स्टेटस बार देखने को मिलता है वो कुछ ऐसा आपके सामने देखने को मिलेगा। आप सिस्टम यूआई की बात करें तो आप ऑन करोगे आपके सामने कुछ ऐसी यहाँ पे देखने को मिलेगी। कंप्लीट यहाँ पे भी चेंज हो जाता है, न्यू वॉलपेपर आपको देखने को मिलेगा, साथ ही फ़ॉन्ट एंड जो आपको यहाँ पे आइकन्स देखने को मिलता है वो सभी यहाँ पे चेंज देखने को मिलेंगे। देखने में काफ़ी अच्छी थीम है। एंड वॉल्यूम बार की बात करें तो कुछ ऐसा आपके सामने देखने को मिलेगा, आप यहाँ पे देख सकते हो। साथ ही अगर आपके स्मार्टफोन में एम आई you I dialer है तो यहाँ पे चेंज हो जाएगा, गूगल डायलर को सपोर्ट नहीं करेगा। एंड न्यू आपको वॉलपेपर देखने को मिलता है, साथ ही यहाँ पे भी वॉलपेपर देखने को मिल जाता है। सभी फीचर्स आपको यहाँ पे चेंज देखने को मिलेंगे तो ट्राई कर सकते हो। लास्ट फीचर की बात करें तो लॉक स्क्रीन कुछ ऐसा आपके सामने देखने को मिलेगा। अब इस थीम को डाउनलोड करने के लिए पहले डार्क मोड को ऑन करना। ऑन करने के बाद आपको थीम स्टोर एप्लीकेशन ओपन करना है। ओपन करने के बाद आपको ये वाली थीम डाउनलोड करना पड़ेगा। रेड घोस्ट के नाम से आपको देखने को मिलती है तो डाउनलोड कर लेना। एंड यहाँ पे आप क्रिएटर का नेम देख सकते हो। एंड 54 एमबी की थीम देखने को मिलती है तो डाउनलोड करके अप्लाई कर लेना। दोनों थीम्स को डाउनलोड करके सेव रख लेना क्योंकि कॉपीराइट की वजह से रिमूव हो सकती है। थीम को अप्लाई करके एक बार फ़ोन को रीस्टार्ट कर लेना। तो बस फिलहाल वीडियो में इतना ही। अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना एंड फाइव के सब्सक्राइबर है जल्दी से कंप्लीट करवा दो।